जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं, आभार करते हैं अपने चैनल Travel With Deelip में। और आप सभी का स्वागत है गांधी हॉल्ट डॉक्यूमेंट्री में। भैया कौन कहता है कि भैया बिहार पीछे है, अब तो भैया हॉल्ट को भी चमकाया जा रहा है। मैं आपको दिखा दे, देता हूँ कि कैसा दिखता है हमारा गांधी हॉल्ट।
और मैं आपको दिखा रहा हूँ गांधी हॉल्ट। और आप देख सकते हैं इधर आपको जो एक पार्क का जो है आकृति दिया गया है गांधी हॉल्ट को। और पहले ये जो था खड़ौंजा हुआ करता था, लेकिन अब देख सकते हैं कितना चमक रहा है हमारा गांधी हॉल्ट। और गांधी हॉल्ट का नाम रखा गया है महात्मा गांधी जी के नाम पर। और यहाँ पर सोलह ट्रेनें प्रतिदिन हॉल्ट करती हैं और न तो कोई ट्रेन ओरिजिनेट होती है और ना ही कोई ट्रेन टर्मिनेट। और ये आप सेट देख देख सकते हैं। पहले क्या होता था कि बारिश में आपको भीगना पड़ता था, लेकिन अब आपको भीगना नहीं पड़ेगा। हर जगह आपको जो है सेट देखने को मिल जाएगा गांधी हॉल्ट में। जी हाँ, और इसका अटसन कोड है जी एन एच आई। और अभी कोई ट्रेन पास हो रही है तो आपको दिखाते हैं ये कौन सी ट्रेन है भैया। तो ये है आपको हावड़ा जम्मू तवी हिमगिरी एक्सप्रेस, जो कि हावड़ा से आ रही है और जम्मू तवी जा रही है। तो इसका क्रॉसिंग हमने आपको दिखा दिया गांधी हॉल्ट के पास में। तो एक लाइक तो बनता है भैया हावड़ा जम्मू तवी हिमगिरी एक्सप्रेस के लिए, ठीक है। तो एक लाइक कर दीजिएगा। थोड़ी और बातें करते हैं। और इसे दानापुर डिवीज़न ऑपरेट करती है। और ये सामने आप देख सकते हैं, यहीं पे आपको टिकट मिल जाएगा। और ये पड़ता है इस सेंट्रल रेलवे जोन में। और यहाँ से पटेल हॉल्ट की दूरी है सात किलोमीटर और नेवरा की दूरी है तीन किलोमीटर, सदीसोपुर की दूरी है चार किलोमीटर। और यहाँ पर सिर्फ लोकल ट्रेनें हॉल्ट करती हैं। तो कौन कौन ट्रेनें हॉल्ट करती हैं मैं आपको बताता हूँ। एक्सप्रेस ट्रेन यहाँ पर एक भी नहीं रुकती है। तो आरा पटना MEMU, Patna Pandit Deendayal Upadhyay MEMU, Danapur Raghunathpur MEMU, Fatuha Buxar passenger, Varanasi Patna passenger, ये सब ट्रेनें यहाँ पे हॉल्ट करती हैं गांधी हॉल्ट में। और एक्सप्रेस ट्रेनों का यहाँ पे हॉल्ट नहीं है, मैं आपको पहले ही बता दिया हूँ।
हमने आपको जो है दोनों प्लेटफॉर्म दिखाया और उसके बाद अभी हम बैठे हुए हैं इसके अप प्लेटफॉर्म पर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फूल, जो फूल लगाया गया है, एक पार्क का आकृति इसको दिया गया है। थोड़ा और आगे आपको दिखा देते हैं। और आप देख सकते हैं सचिवालय हॉल्ट से तो भैया ये काफ़ी बेहतर लग रहा है आपका गांधी हॉल्ट। जी हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं तरह तरह के फूल लगाए गए हैं जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। एक पार्क नुमा बनाया गया है भैया गांधी हॉल्ट को। देख सकते हैं ये जो है अड़हुल का फूल है, मैं आपको थोड़ा करीब से दिखाता हूँ। ये देखिए, ये अड़हुल का फूल है। अब देखिए इधर ये अड़हुल का फूल और इधर रेलवे लाइन, एक अलग का ही लुक देखने को मिल रहा है। मात्र यहाँ पर अप और डाउन दो ही प्लेटफॉर्म है। तो कैसा लगा आपको गांधी हॉल्ट का डॉक्यूमेंट्री? देख रहे हैं ना बिहार कितना आगे बढ़ रहा है। लोग भैया मुंबई कलकत्ता जाके वीडियो बनाते हैं और अपने बिहार को भैया पीछे छोड़ देते हैं। तो भैया बिहार को भी दिखाइए, एक हॉल्ट इतना चमक रहा है तो आप समझ सकते हैं कि स्टेशनों का क्या कंडीशन होगा, इससे भी बेहतर कंडीशन होगा। जी हाँ, जैसा हमने आपको सतीशपुर में दिखाया कि थोड़ी बहुत मेंटेनेंस की आवश्यकता है, लेकिन भैया आगे तो हमारा बिहार निकल ही रहा है। तो चलिए मिलते हैं आपसे और किसी नए ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपने भाई बहनों का ख्याल रखें और अपने Travel With Deelip के साथ यूं ही छोटे बड़े ब्लॉग में आते रहें। जय हिंद।